हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। आज की इस छोटी सी क्लास में महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में यहाँ पर आपको हम बताने वाले हैं कि किसी बिंदु आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक कैसे ज्ञात करना है, ठीक है ना। बढ़िया क्वेश्चन है और इसको अच्छी तरीके से समझिए, आसान भी है। तो यहाँ पर देखिए, बहुत ही कम समय में आप लोगों को हम किसी बिंदु आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक ज्ञात करना बताने जा रहे हैं। सभी लोग ध्यान से देखिएगा। आप सभी को पता है कि कोई बिंदु आवेश जो होता है वो अपने चारों ओर क्या उत्पन्न करता है, वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न करता है, करता है कि नहीं करता है। और आपने बोला भी है कि किसी बिंदु आवेश के कारण जो आपका चारों ओर का क्षेत्र होता है उसमें कोई अन्य पार्टिकल आता है या अन्य कोई आवेशित कण आता है, आकर्षण और प्रतिकर्षण बल का अनुभव करता है, तो उसी क्षेत्र को क्या कहते हैं भैया, वैद्युत क्षेत्र कहते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, यहाँ पर हमें इस क्वेश्चन में बताया गया कि किसी बिंदु आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक निकालिए। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता को ई से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है ना। तो हमें ई का मान निकालना है बिंदु आवेश के कारण। इसके लिए क्या करते हैं, एक बिंदु ओ पर हम क्या कर लेते हैं, एक आवेश ले, ले लेते हैं, बिंदु आवेश ले लेते हैं, क्योंकि हमें इसी बिंदु आवेश के कारण क्या निकालना है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालना है। तो हम मान लेते हैं कि हमारे पास एक बिंदु आवेश क्यू है, ठीक है, जो कि बिंदु ओ पर है, ठीक है, और ये एक ऐसे माध्यम में स्थित है जिस माध्यम का परावैद्युतांक कितना है, के है। तो ये जो वैद्युत आवेश है ये क्या करेगा, वैद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा। इसी वैद्युत क्षेत्र में इस बिंदु ओ से हम क्या करते हैं, आर मीटर की दूरी पर, आर मीटर की दूरी पर, कितने मीटर की दूरी पर, आर मीटर की दूरी पर हम एक बिंदु पी ले लेते हैं। क्या ले लेते हैं, एक बिंदु पी ले लेते हैं। और हमें इस बिंदु आवेश के कारण इस बिंदु पी पर क्या निकालना है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालना है। बात में कुछ समझ आ रही है कि नहीं आ रही है, पहले बताइए, समझ में आ रही ना। मैंने क्या लिया, बिंदु आवेश लिया, और हमें इसी बिंदु आवेश के कारण क्या निकालना है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक। तो मैंने क्या किया, मैंने माना कि एक हमारे पास बिंदु आवेश क्यों है, ये एक ऐसे माध्यम में स्थित है जिस माध्यम का परावैद्युतांक कितना भैया, के, मतलब यह निर्वात अथवा वायु में नहीं। तो इस बिंदु आवेश के कारण जो उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र है, इस वैद्युत क्षेत्र में बिंदु ओ से आर मीटर की दूरी पर हमने एक बिंदु पी ले लिया। बिंदु पी क्यों ले लिया, क्योंकि इसी बिंदु पी पर हमें इस बिंदु आवेश के कारण क्या निकालना है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक निकालना है। तो हम पुनः मान लेते हैं कि जो ये हमने बिंदु आवेश पी लिया है, इस पर परीक्षण आवेश हमारा क्यू नॉट है। कितना है भाई, परीक्षण आवेश हमारा क्यू नॉट है। तो हम जानते हैं कूलाम के नियम से हमने क्या पढ़ा है, बहुत ही शॉर्ट में देखिए आप समझ जाओगे। कूलाम के नियम से पढ़ा कि अगर दो बिंदु आवेश एक दूसरे से कुछ दूरी पर स्थित होते हैं तो उनके बीच क्या कार्य करता है, एक बल कार्य करता है। वह बल आकर्षण भी हो सकता है और प्रतिकर्षण भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे कूलाम के नियम के अनुसार।
आपको हिंदी में क्या लिखना क्या है, सबसे पहले तो आप लिख सकते हो कि माना एक बिंदु आवेश, हमारे बिंदु आवेश क्यों है जो कि बिंदु ओ पर स्थित है, ये एक ऐसे माध्यम में स्थित जिसका परावैद्युतांक के है, ठीक है। और इस क्यू आवेश के कारण उत्पन्न वैद्युत क्षेत्र में बिंदु ओ से आर मीटर की दूरी पर हमने एक क्या लिया है, एक बिंदु पी लिया है, ठीक है, जिस पर हमें इस बिंदु आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। इसके लिए इस बिंदु पी पर हमने एक आवेश लिया क्यू नॉट, क्या लिया, क्यू नॉट लिया। तो दो आवेश हो गए, एक दूसरे से कुछ दूरी पर हो गए, तो किसका नियम लगाएंगे, कूलाम का नियम लगाएंगे। तो कूलाम के नियमानुसार, कूलाम के नियमानुसार, अब कूलाम के नियमानुसार आप लोग क्या जानते हो, आप लोग जानते हो कि जो कार्य करने वाला आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण बल होता है उसका सूत्र होता है one upon four pi epsilon naught K. क्या होता है, one upon four pi epsilon naught K. अगर निर्वात अथवा वायु होगा तो के का मान एक हो जाएगा। उसके बाद क्या होता है, क्यू क्यू नॉट दोनों आवेशों का गुणनफल और बटे में उनकी दूरी का वर्ग, दूरी कितनी है आर, तो दूरी का स्क्वायर। ये कूलाम के नियम से आप लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। तथा हम ये भी जानते हैं कि जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होती है, क्या होती है भाई, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता की परिभाषा भी आप सभी लोगों ने पढ़ी है, एक लाइन में सभी को अभी यहाँ पर हम बता देंगे, नहीं याद होती है तो। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता को ई से लिखते हैं, ई बराबर क्या होता है, ई बराबर होता है एफ अपान में क्यू नॉट. आप बता सकते हो कि किसी वैद्युत क्षेत्र में, क्या बता सकते हो, किसी वैद्युत क्षेत्र में एकांक धन परीक्षण आवेश पर कार्य करने वाले बल और आप एकांक धन परीक्षण आवेश के अनुपात को हम क्या कहते हैं, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। सूत्र से याद हो जाएगी, ठीक है। ई बराबर क्या होता है, एफ अपान क्यू। आप बोल सकते हो किसी वैद्युत क्षेत्र में एकांक धन परीक्षण आवेश पर लगने वाले बल और परीक्षण आवेश के अनुपात को हम क्या कहते हैं, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई कहते हैं। या भैया एक सदिश राशि होती है, इसकी दिशा धन आवेश से ऋण आवेश की ओर होती है, ये बात भी याद रखना है। तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता हम जानते हैं ई बराबर एफ अपान क्यू होता है। इसको हम मान लेंगे समीकरण एक। समीकरण एक से जो आप यहाँ पर एफ का मान निकाले हो कूलाम के नियम से उठा के यहाँ पर रख दीजिए। तो यहाँ पर लिखोगे समीकरण एक से, समीकरण एक से किसका मान रखने पर, एफ का मान रखने पर, एफ का मान रखने पर। चलिए भैया एफ का मान रख देते हैं। एफ का मान रखेंगे तो ई बराबर देखिए एफ का मान कितना है, one upon four pi epsilon naught K और क्यू क्यू नॉट बटे में है आपका आर स्क्वायर, बटे में आ जाएंगे, एफ के स्थान पर ये वाली रख दिया, बटे में आपका क्यू नॉट है, क्यू नॉट रख दिया, क्यू नॉट से क्यू नॉट कैंसिल हो गया, तो ई बराबर आपका निकल के आया one upon four pi epsilon naught K, ऊपर हो गया क्यू एक बचा और बटे में आर स्क्वायर, कितना हो गया आर स्क्वायर. तो यहाँ पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक आ चुका है, आप लोग देख पा रहे हो, ठीक। लेकिन अगर माध्यम की बात करें, यदि या कह सकते हो यदि माध्यम क्या है, निर्वात अथवा वायु है, जैसे मान लीजिए निर्वात अथवा वायु के लिए हम जानते भी हैं के का मान एक होता है, तो यहाँ पर एक लाइन आपको छोटी सी लिखनी है कि निर्वात अथवा वायु के लिए, निर्वात अथवा वायु के लिए, निर्वात अथवा वायु के लिए मैंने बताया कि जो के का मान होता है वो कितना होता है, एक होता है। तब जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक आएगा वो ई बराबर निकल के आ जाएगा one upon four pi epsilon naught, K का मान एक रख देंगे निर्वात अथवा वायु के लिए, और क्या हो जाएगा क्यू अपान में आर स्क्वायर. ठीक है, ये वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक आ गया। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है, कूला सॉरी न्यूटन प्रति कूलाम। ई बराबर एफ अपान क्यू होता है ना, तो न्यूटन प्रति कूलाम। दूसरा मात्रक भी आपको आना चाहिए। दूसरा मात्रक होता है वोल्ट प्रति मीटर या वोल्ट प्रति मीटर। ये मात्रक इसलिए आने चाहिए आपको कि आप कभी-कभी बहुविकल्पी में प्रश्न दे देता है कि कौन सा मात्रक है वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का। ठीक है, तो सारे मात्रक आएंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। देखिए छोटा सा डेरिवेशन था और उम्मीद है कि अच्छी तरीके से आप लोगों को ये बात समझ में आ गई होगी। ठीक है, तो ये मैंने आपको बताया कि किसी बिंदु आवेश के कारण वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक कैसे ज्ञात करना है। एक छोटा सा प्रश्न आप लोगों को और तैयार करा दे रहे हैं, वैद्युत द्विध्रुव। क्या तैयार करा दे रहे हैं कि वैद्युत द्विध्रुव क्या होता है। आप सभी लोग जानते हो अच्छे तरीके से, इसको इलेक्ट्रिक डिपोल बोलते हैं। केवल ध्यान से देखिएगा, परिभाषा आपको याद हो जाएगी, मैं गारंटी लेता हूँ। देखिए वैद्युत द्विध्रुव के लिए हम क्या करते हैं, दो द्विध्रुव बना लेते हैं। यहाँ पर एक द्विध्रुव ए है, एक आपका ध्रुव बी है। ठीक है, इस पर आपका माइनस क्यू आवेश है, यहाँ पर आपका क्या है, प्लस क्यू आवेश। ये एक दूसरे से कितनी दूरी पर स्थित है, टू एल। ये जो टू एल दूरी है बहुत ही अल्प दूरी होती है। तो वैद्युत द्विध्रुव की परिभाषा क्या होती है, यहाँ पर देखिए दोनों आवेशों के परिमाण समान है, मतलब इनके जो आंकिक मान है वो बराबर है, लेकिन एक प्लस आवेश का एक माइनस का आवेश है। तो वैद्युत द्विध्रुव की परिभाषा होती है कि परिमाण में बराबर, देखिए ये दोनों आवेश परिमाण में बराबर कि नहीं, तो आप बताओगे कि परिमाण में बराबर और प्रकृति में विपरीत आवेश जब एक दूसरे से अल्प दूरी पर रखे होते हैं तो वह एक द्विध्रुव का निर्माण करते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, वैद्युत द्विध्रुव। लिख लीजिए अपनी कॉपी में, कभी भी परिभाषा आप ये नहीं भूलोगे। क्या बताओगे कि परिमाण में समान और प्रकृति में विपरीत आवेश जब एक दूसरे से अल्प दूरी पर स्थित होते हैं, ये दूरी अल्प है, अल्प दूरी पर स्थित होते हैं तो वे वैद्युत द्विध्रुव का निर्माण करते हैं। वैद्युत द्विध्रुव में एग्जाम्पल भी आपको आने चाहिए, जैसे आपका होता है एच बी आर, ठीक, एच टू ओ, ये सब क्या होते हैं, एन एच थ्री, ये सब आपके वैद्युत द्विध्रुव हैं। एच सी एल लिख सकते हो, ठीक है, एच सी एल, ये सारे आपके क्या है, वैद्युत द्विध्रुव हैं। अभी जैसे आप एच सी एल को तोड़ोगे तो एच सी एल टूटेगा H plus ion plus C L minus ion पर, दोनों पर समान आवेश होता है परिमाण में और प्रकृति में विपरीत होता है, इसलिए ये द्विध्रुव है आपका। क्या है, ये आपका वैद्युत द्विध्रुव है। यहाँ पर बात आती है कि वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है, ये भी एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है। तो वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण को भी यहाँ पर डिस्कस कर देते हैं। वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण और वैद्युत द्विध्रुव में अंतर होता है, ठीक है। तो मैंने अभी तक आपको वैद्युत द्विध्रुव बताया था। वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण को भैया हम पी से प्रदर्शित करते हैं और पी क्या होता है, जो ये वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण होता है, इन जो ये द्विध्रुव बना है, ये यहाँ पर देखें तो दोनों आवेशों के परिमाण बराबर थे ना, तो दोनों आवेशों में से वैद्युत द्विध्रुव के दोनों आवेशों में से आप एक आवेश ले लीजिए और इनके बीच की जो दूरी टू एल है, इनका गुणनफल दिखा दीजिए, वो किसके बराबर होगा, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण के बराबर होगा। तो वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण वैद्युत द्विध्रुव के दोनों आवेशों में से किसी एक आवेश का परिमाण और उनके बीच की जो दूरी होती है उसके गुणनफल को हम क्या बोलते हैं, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण बोलते हैं। वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का मात्रक निकालेंगे, तुरंत निकल आएगा, दूरी का मात्रक मीटर, आवेश का मात्रक कूलाम, तो इसका मात्रक क्या हो जाएगा, कूलाम मीटर। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक थे और उम्मीद है कि इस छोटी सी क्लास में मैंने जो भी बातें आपको सिखाई हैं आपके बोर्ड एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हैं, इनको आप तैयार कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्लास में आप लोगों को हम वैद्युत द्विध्रुव के कारण अच्छी स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक ज्ञात करना बताएंगे, वो भी इंपॉर्टेंट डेरिवेशन है। फिर निरक्षीय स्थिति में वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक ज्ञात करना बताएंगे। जितने भी महत्वपूर्ण टॉपिक हैं वो सारे महत्वपूर्ण टॉपिक आपको हल कराए जाएंगे, सॉल्व कराए जाएंगे और बोर्ड एग्जाम के पहले तैयार कराए जाएंगे। चलिए, क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइए। नेक्स्ट क्लास में आपको मिलते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।